हरियाना में सोनिया गांधी की आज एक रैली होने वाली थी लेकिन अब इस रैली को रद कर दिया क्या है तो आपको बता दें सोनिया गांधी की जहग है अब राहुल गांधी इस रैली को परेंगे तो हरियाना के महिंद्रगर में ये रैली होने वाली थी अलाकि का जा रहा था कि आखरकार इससे पहले रैली क्यों नहीं की गई लेकिन फिलाल जो ये रैली रद होने वाली थी उसको रद कर दिया क्या है तो हर्याणा के महिंद्रगर में रैली होने वाली थी सोन्या गांधी के अंत्रे मध्धक्ष है अंत्रे मध्धक्ष बनने की बात पहली ये जनसभा होने वाली थी लेकिन फिलाल रद कर दी गई है नीजी कार्णों का यहाँ पर हवाला दिया गया है लेकिन अब यहां हर्याणा के महिंद्रगर में सोन्या गांधी के बचाए राहूल गांधी इस जनसभा को संबोधित करेंगे तो आज हर्याना के रण में कूदने वाली थी सोनिया गांधी जहां अपनी पार्टी के पक्ष में महल बनाने की कोशिश यहां पर करने वाली थी लेकिन फिलाल इस इकलोती रैली को रद कर दिया गया है सुनिया गांधी की जो रैली आज हरियाना की महिंद्रगर में होने वाली थी रत कर दिया किया और अब राहुल गांधी इस रैली को संबोधित करेंगे तो सुर्या गांधी की तब्वेद आपको बता दे दरसल पिछले समय से खराब चल रही है और यही वज़े थी जिसकी चलते कहा गया था कि चुनाबों में बहुत कम रैलियों को वो करने वाली है इसे की चलते सिर्फ एक रैली को यहाँ पर तयार किया गया था कि महिंद्रग कोई जानकारी मिल पाई है कि आखरकार बज़े क्या रही इसके पीछे जो सोर से कॉंग्रिस के वो बता रहे हैं कि दरसल सुनिया गांधी की सब्वेद में खराबी की सिकार गया है उनका मेहंद्रगर दौरा रत कर दिया गया है लेकिन वो यह भी बता रहे है कि उनकी जग रहे हैं जो प्रस्तावित थी वो ऐसे ही चलेगी और जो स्थानी नेता है वो लोग भी उसको रहे हैं को संभालेंगे लेकिन अभी पूरी पुरी पुष्ट जानकारी मिल पाई है कि बिसिकली क्या टवेद्वेद पराब हुई कैसे क्या हुआ अभी यह पूरी जानकारी राहूल गांधी अब यहाँ पर इस रैली को संभोधित करेंगे? जब वो नमंकन भरने गई उसी दुरान एक सभा उन्होंने की थी लेकिन हर्याणा महराश में जिस तरह से चुनाव होने वाले हैं उसको लेकर एक रैली यहाँ पर की जाने थे लेकिन फिलाल उस रैली को भी रत कर दिया क्या है?